आयोध्या में आज दीपोत्सव है, भगवान शुराम की नगरी पूरी तरह सर्ज धच कर तयार है 24 लाग दियों से राम की नगरी जगमग होगी सर्यू नदी के क्यावन घाटों पर 24 लाग दिये जलाए जाएंगे इस बार नया वाल रिकॉर्ड कायम करने की तयारी 24 लाग दीपकों से रोशन होगी लेकिन इससे पहले राम की पैड़ी और चौदरी चर्ण सिंग घाट समेथ 51 प्रमुग घाटों पर दीपोत्सव की तयारी की जा रही है दीपावली के मौके पर पूरे शहर को शांदार तरीखी से सजाए गया है दीपोत्सव के दौरान लेजर शो की भी तयारी है राम की पाड़ी पर होने वाले लेजर शो की माध्यम से भगवान राम के जीवन की जहांकी पेश की जाएगी तुलसी कृत राम चरित मानस के साथ कांट की प्रस्तूती के जरिये राम के जीवन आदर्शों को जहां जहांकी के माधियम से पेश किया जाएगा वहीं देशी विदेशी कलाकार रामलीला पेश करेंगे दीपूटसव की सारी तयारियां बुक्षमंत्री योगी के दिशा निर्देशों के मताबिक हो रही है 35,000 से जादा वॉलेंटियर्स दीपूटसव में एक बार फिर विश्व रिकॉर्ड कायम करेंगे गुरुवार देश शाम तक सभी घाट उपर वॉलेंटियर्स की तरफ से अधिकतर दियों को बिचाया गया दीपूटसव में इस्तमाल होने वाले दियों का कार 24 से मिल है जिसमें सरसू का तेल वॉलेंटियर्स की तरफ से डाला गया है राम की पाड़ी और चौधी चर्डन सिंग के 51 घाटों पर वॉलेंटियर्स की तरफ से 25,000 से जादा 16 गुना 16 दियों का ब्लॉक बनाए गया है जिसमें 256 दिये सजाए गये है इनमें एक वॉलेंटियर्स की जिम्में 85 से 90 दिये प्रजवलित करने की जिम्मेदारी होगी मैं आयोध्या के घाटों से लेकर शहर तक में सुरक्षा के पुखता इंतिजाम किये गये हैं सभी वॉलेंटियर्स को सूती परिधानों में रहने के आवश्यक दिशा निर्देश दिये गये हैं मैं शहर के सुरक्षा व्यवस्था का सभी अधिकारियों ने जाइज अलिया आयोध्या मंडलायू, जिलाधिकारी नितिश कुमार, पुलीस महानिर्क्षक प्रवीन कुमार, वरिष्ट पुलीस अधिक्षक राज करन नयर ने दिपोट्सव को सकुषल संपन कराने के लिए कायक्रम के आयोजन स्थाल और दर्शक दीरखा का जाइज अलिया आयोध्या में दिपोट्सो भी मनाया जाएगा और उसके बाद से दिनाथ बारव को भी पावली पपरण है। उसके बाद गुवर्धन पूटा भईया दूच तथा शाष्टा परण होगा इस संबंध में शासन असकर से भी वीडियो कांट्रेंसिंग के द्वारा सतर करहन तथा दुविन पस्तरों के अंतर दुभागिये समर्वय से तयारी करने के नेटेश दिया गया हैं। जिसके परवेश में सभी तयारियां कर लिए गई हैं। लगभग 11500 मा काली और मा लक्ष्मी की मूतियां ले स्थाकित होगी और धार्मिक उच्सों के बाद से इसका इस अधियां के दौरान वने वाली सभी तयारियों के बारे में बढ़ाया गया है। विसर्जेंट की जगहों पे खिसलन नहों वहां घृभाड होगी घृव प्रवंदन की लिवस्था हो इन सभी चीजों को लेके प्रशासन सतर्ख है। इस दौरान महतुकून बाजारों में जैसे की सराखा बजार हुआ तथा अनमे दीव भाडवाले अस्था पे वरिश्था दुदागियों के द्वारा नीमत फुट पेट्रोली तथा बतादें कि यूपी में योगी आधितनात के सियमपत पर काबिस होने के बाद ये सात्मा दीपोतसब है। इस बार यूपी के साथ कई प्रदेशों की संस्कृती से रोबरू कराये जाएगा। योगी सकार, धोबिया, फरुआही, राई और छाओ लोकमृत्य को भी वैश्विक मंच दे रही है।